एक पुरानी राजनीतिक कहावत है कि राय सीना हिल्स का रास्ता लखनों से हो कर जाता है। कि मायवती की बसपा और मुलायम सिंग्यादों की सपा के बिना केंदर में कोई भी सरकार नहीं बना सकता था। 2019 में सफा बसबा गडबंधन के बावजूत बीजेपी को जादा नुकसान नहीं हुआ और एंडिये के खाते में 64 सीटे आए। जानकारों की माने तो 2024 का टारगेट करते हुए बीजेपी ने एक नया प्लान तयार किया है। निकाय चनाओ में अच्छे प्रदेशन के बाद बीजेपी चाहती है कि 2024 में 80 में से 80 सीटों पर कबजा किया जाए। और इसे बीजेपी ने मिशन 80 का नाम दिया है। निकाय चनाओ में 17 नगर निगमों में जीत हासल करके बीजेपी इतनी उत्साहित है कि वह अब साफ तोर पर यही कह रही है कि इस बार कमल 80 सीटों पर खिलेगा। और इसके लिए बीजेपी की तयारी भी जोरदार है। दरसल केंदर की मोधी सरकार के 9 साल पूरे होने के मौके पर पूरे देश में बीजेपी का महा संपरक अभियान शुरू होने जा रहा है। और अगा उत्तर प्रदेश की बात करें तो लोगसभा की सबसे ज़ादा 80 सीटे यही हैं। इसलिए इस महा संपरक अभियान को लेक वोटर तक बीजेपी के सांसत, विधायक, मंतरी, केंदर सरकार के मंतरी, राजसभा के सदस से पार्टी की बड़े पदाधिकारी, वरिष्ट नेता, संपर को संबाद करने के ले जाएंगे। यानि इस चलचिलाती गर्मी में भी बीजेपी के कारिकरता एसी कमरों में पर्बोद दवर्ग सम्मेलन और व्यापारियों का सम्मेलन भी पार्टी कराने की तयारी में हैं। लोगसबा सीट से दूसरी लोगसबा सीट पर रीशाफल कर सकती है। ऐसा नहीं है कि बीजेपी फॉर्मूला पहली बार लगा रही है। इससे पहले भी 2019 लोगसबा चनाओ और 2022 विदान सबा चनाओ में बीजेपी ने फॉर्मूला लगाया था, जोसे बीजेपी को काफी जादा फायदा भी मिला था, अब जब मोधी सरकार के 10 साल पूरे हो जाएंगे। ऐसे में अंटी इंकमेंसी के बावजूद भी अगर बीजेपी 80 सीट जीतने का लक्ष तै कर रही है, तो जाहिर सी बात है कि इसके पीछे उसने कोई न कोई और अचूक रणनीती तैयार की होगी। अब विपक्ष बीजेपी के रणनीती को भेट पाने में कितना सफल होता है, ये देखना काफी जादा दिल्चस्प होगा। लक्नव से कुमार अभिशेक की रिपोर्ट, यूपी तक।